ट्रेंडिंग में आए दिन नई नई चीजे आती है भाई कभी इंस्ट्राग्राम पर यूट्यूब पर आती है और अभी हाल फिलाल में शिफाली वर्मा का नाम पूरे देश में ट्रेंड कर रहा है अगर आप नहीं भी जानते हैं तो इस वीडियो के बाद तो डेफिनिटल उनको जान जाएंगे उससे पहले मेरे दोस्तों नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस कर दो लाइक कर दो और बैल आइकन को जब दबाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं इस वीडियो शिफाली वर्मा इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम की वो प्लेयर है जिन होने क्रिकेट के बाहूभलयी करता धरता सच hygiene है रिकार ब्रेक कर दिया शिफाली वर्मा यंगेस्ट क्रिकेटर बन चुकी है अब सेंचूरी लगाने वाली इंटरनेशनल क्रिकेट प्लेटफॉर्म पर ये खिताब पहले मिस्टर सचीन तेंदूल कर के पास में था लेकिन अब शेफाली वर्मा के पास में हर्याना से आई लड़की जिसने खुद को इंटरनेशनल क्रिकेट में खेलते देखने का सपना देखा था। शेफाली वर्मा रो तक हर्याना की रहने वाली है और जिस जगे से ये आती है वहाँ पे मेंस स्पोर्ट को बहुत जादा सपोर्ट करा जाता है लेकिन जब शेफाली वर्मा ने अपने क्रिकेट की जर्नी शुरू करी थी तब इतना सपोर्ट विमिन्स क्रिकेट को मिल ही नह लेकिन इस दीवार को तोड़ने के लिए शेफाली वर्मा का कॉन्फिदेंस और उनके परिवार का सपोर्ट ही काफी था। 10-11 साल के उम्रे से ही शेफाली वर्मा ने क्रिकेट में अपनी जर्नी चालू करी थी। लेकिन दिक्कत तो वहांने लगी थी जब मेंस क्रिकेट को तो सपोर्ट करा जा रहा था लेकिन वमेंस क्रिकेटर को इतना भी सपोर्ट नहीं था कि मेंस क्रिकेटर के साथ में प्रैक्टिस कर सके अपने गेम की। शेफाली वर्मा ने इस किस्से से जुड़ी एक कहानी सुनाई थी, वो कहानी मैं आपको सुनाता हूँ जिसमें शेफाली वर्मा के भाई जो थे वो क्रिकेट खेला करते थे, एक दिन बेमार पड़ गए और क्रिकेट खेल नहीं पाई, तो शेफाली वर्मा ने सुचा क्यों पासकर उनके पिताजी को लगा कि इन्हें क्रिकेट में आगे बढ़ने देना चाहिए। इसके बाद शेफाली वर्मा क्रिकेट में इतनी डूब गई और उनकी पहली जो काम्याबी मिली उन्हें वो थी स्कूल की टीम को नैशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करने की। इस शेफाली वर्मा का कहना है कि अगर उनका स्ट्रगल नहीं होता तो उनकी सक्सेस भी नहीं होती। उनका स्ट्रगल और उनकी सक्सेस साथ साथ चली है। पैसे की दिक्कत हो चाहें परिवार की दिक्कत हो चाहें सुसाइटी की दिक्कत हो। लेकिन उनकी मेहनत में इतनी टीटोंटी में दसवे नंबर पर चगे बनाई है शिफाली वर्मा इंडिया के लिए टीटोंटी में खेलने वाली यंगेस्ट प्लेयर भी बनी उनके अंतराश्वी क्रिकेट का सफर यहां तक भी पहुंचा जब उनके बल्लेबाजी के अंदास को क्रिकेट के लेजंड ओप आज की समय में शिफाली वर्मा को टी 20 वोमिन वर्ल्ड कप की बिग हिटर्स की लिस्ट में शामिल किया गया है शिफाली वर्मा हर उस लड़की के लिए प्रोचाहन बनी जो इंडिया के लिए क्रिकेट खिलने का सपना देखती हैं शेफाली वर्मा के क्रिकेट का सफर हम आप तक यूँ ही पहुचाते रहेंगे, हाल फिलाल में ये वीडियो दोस्तों खतम हो चुका है, सब्सक्राइब बेटन जरूर दबाईएगा, नोटिफिकेशन बेल को इतनी जोर से बजाईएगा कि आगे आने वाली कोई भी वीडिय ना करें, तो मिलते हैं अगले वीडियो में